अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook with Shaheen Sultana. तो गाइस आज मैं बना रही हूँ मुहर्रम स्पेशल Chobey ke chongey। इतना इजी है बनाना जितना कि खाने में और दिखने में मुश्किल है। खाने में तो बहुत टेस्टी होता है और देखने में मुश्किल है, लेकिन बनाने में बेहद आसान है और टेस्टी है। चलिए हम इसके इंग्रेडिएंट्स जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम अपने ज़रूरत के हिसाब से, आपके पास अगर फैमिली ज़्यादा है इसे स्टोर भी कर कर खा सकते हैं, उस तरह से आप लीजिए। मैं अपने मेथड से और अपनी ज़रूरत के हिसाब से आपको दिखा रही हूँ। दो कप मैदा ली हूँ मैं। सबसे पहले एक बर्तन लीजिए पहले बड़ा और इसमें ये डाल दीजिए। दो कप मैदा है और इसमें मैं नमक हाफ टी स्पून डाल रही हूँ, यानी ये आधा किलो नमक है। तो मैंने मीठे चुंगे भी बनाए थे, उसके साथ में ये बनाई हूँ, तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसकी वजह से मैंने इसे अलग सेपरेट कर कर बता रही हूँ। तो ये है ऑयल। ऑयल मैंने इसमें चार टेबल स्पून लिया है। आप चाहे तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एकदम खस्ता बनेंगे इस तरह से करने से। एक मोइन बनाना है इसका, मुट्ठी। तो अब इसे अच्छे से हम मिला लेंगे सारे आटे के अंदर, यानी मैदे में हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से मुट्ठी बनना है तो अच्छे से खस्ता बनते हैं। और थोड़ा थोड़ा पानी कर कर हम इसमें भिगो लेंगे। एकदम थोड़ा सा सख्त आटा भिगाना है आपको, क्योंकि ये चोंगे हैं। Chobey ke chongey थोड़ा पूरी टाइप में होते हैं, तो इसे आप सवालियाँ भी कह सकते हैं सादे बनाकर। तो इसीलिए मैं इसे थोड़ा सा सख्त रख रही हूँ, ताकि आप सब ये बनने के बाद सॉफ्ट रहते हैं, लेकिन आटा हमें थोड़ा सा सख्त रहना है खस्ता बनने के लिए, ताकि आप एक महीने तक भी या पंद्रह दिन भी आपकी मर्ज़ी है, आप इसे स्टोर कर कर खा सकते हैं, अपने बच्चों को खिला भी सकते हैं। बहुत इजी है और बहुत टेस्टी रहते हैं ये। चाहे तो आप दूध में या चाय में इसे खा सकते हैं, टी टाइम में भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं आप। तो चलिए, और देखिए ये इंग्रेडिएंट्स, चीनी है, थोड़े से काजू लिया है मैंने, थोड़े से पिस्ते, थोड़े से बादाम, ये है चीनी। चीनी मैं आपको थोड़ा सा पाउडर बनाकर बताऊंगी। तो देखिए डो को अच्छे से मैंने नीट कर लिया है, यानी गूंद लिया है। और ये है चोबे के लिए खोपरा मैंने घिस कर रखा है। और ये है ये है चीनी जिसे मैंने पीस कर रख लिया है, यानी आइसिंग शुगर। और मैंने जो ड्राई फ्रूट लिया था उसे भी अच्छे से कट कर कर रख लिया है। इसे मैं ऑयल थोड़ा अप्लाई कर कर, यानी मैं थोड़ा सा तेल लगा कर इसे रख दी हूँ। पंद्रह से बीस मिनट रख दीजिए आप। उसके बाद में हम इसके छोटे छोटे लो, लोइयाँ बनाएंगे। तो देखिए फ्राई कर एक कढ़ाई ले लीजिए फ्राई करने के लिए। उसमें ऑयल आप ज़रूरत के हिसाब से डाल दीजिए। मैं इसमें 250 ग्राम ऑयल डाली हूँ।
तो इस तरह से हम लोइयाँ बना लेंगे इसके। तो इस तरह से आपको बनाना है और इसे बेल लेना है। थोड़ा सा मेरा हाथ दर्द है क्योंकि मुझे दिल का दौरा पड़ा था, इसकी वजह से मुझे हार्ड वर्क करना प्रॉब्लम है। बार बार बोलना अच्छा नहीं लगता, लेकिन मेरी प्रॉब्लम भी है ये, मैं आपसे शेयर करूँगी तो आप लोगों के लिए और मेरे लिए समझने में थोड़ा सा अच्छा रहेगा। आप मेरी मजबूरी भी समझ सकते हैं क्योंकि ये मेरा जॉब है तो इसके लिए मुझे बनाना ज़रूरी है। तो एक एक करके हम सारे पूरियों पूरियों के जैसा आप थोड़ा सा पूरी से बड़ा इसे बनाइए और पतले पतले इसे रखिए, पूरी से पतला होना है तो ये खस्ता बनती हैं। बहुत इजी है, सिंपल है और मैंने छोटी सी वीडियो बना रही हूँ। एक एक कर कर हम इस तरह से बेल लेंगे। थिन बनाना है आपको, थिक नहीं, पतला पतला बेलिए तो ये चुंगे अच्छे से बनते हैं। चुंगे पतले रहते हैं, पूरी से भी पतला बेलिए आप। साइज़ आप आपके हिसाब से बड़ा या छोटा रख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से अगर आपको राउंड राउंड शेप नहीं आ रहा है तो आप उन सभी कटर लेके इसे राउंड कर सकते हैं। तो चलिए हम देखिए इसे उलट पलट लेंगे। हाई फ्लेम पे इसे बनाना है। फूल ये नहीं फूलेगा क्योंकि मैं इसमें कोई सोडे का इस्तेमाल नहीं किया है मैंने, इसमें कुकिंग सोडा कुछ नहीं डाला है मैंने, सिर्फ नमक का इस्तेमाल किया है। तो ये फूलेंगे नहीं, बस खस्ता बनेंगे। एक एक करके हम सारी पूरियाँ इसमें फ्राई कर लेंगे। मैं आप लोगों को दिखाने के लिए बस मैं चार बता रही हूँ। इस तरह से इसे फूलने मत दीजिए, बस इसे पलटा लीजिए तो ये नहीं फूलेंगे। मेरा तेल थोड़ा सा ठंडा हो चुका था, मैं तो दूसरे काम में भी थी, इसके लिए थोड़ा सा देखिए मीडियम आंच पर मैं बना रही हूँ इसे। मीडियम फ्लेम पर आप बनाइए। ये Muharram में ज़्यादा खाया जाता है हैदराबाद में, आप ज़रूर इसे ट्राई किए, बच्चों का तो ये फेवरेट है। इसके साथ हम शरबत इस्तेमाल करते हैं, यानी ये खाकर बच्चे शरबत पीते हैं इसका, दूध का शरबत हो या चाहे गुड़ का शरबत हो या चीनी का हो, ये भी बहुत ज़्यादा बनता है Muharram में। तो देखिए एक एक करके हम सारे पूरियाँ इस, इस तरह से, यानी सवालियाँ चाहे चुंगे कहिए, चुंगे हैं ये, तो इसे इस तरह से हम सारे चुंगे फ्राई कर लेंगे। देखिए कितने खस्ता बनकर रेडी हो रहे हैं ये।
और इतने टेस्टी होते हैं ये। अब इसके ऊपर हमने जो चोबा था, यानी चीनी पीसी हुई और जो खोपरा मैंने घिसा हुआ था और इसके अंदर ड्राई फ्रूट के सब सारे डालकर हम इस तरह से गार्निशिंग कर लेंगे। देखिए कितना खूबसूरत और खाने में लाजवाब होते हैं, बच्चों का फेवरेट होता है। तो आपको कैसे लगे गाइस, आप ज़रूर गुड कमेंट्स कीजिए ये Chobey ke chongey। तो जो सब्सक्राइब नहीं किए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलें, गुड कमेंट्स कीजिए, पसंद आ रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चलती हूँ, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।